ये है सैमसंग का S24 ultra जिसकी कीमत है एक लाख चालीस हज़ार रुपये, लेकिन मैंने ये लिया सिर्फ 98,000 में। कैसे, वो वीडियो में मैं आगे बताऊंगा, देख लो। अब इतना महंगा फ़ोन लिया है तो इसके ऊपर एक दो वीडियोस बनाना तो बनता ही है ना, वरना मैं काय का क्रिएटर। <laughs> और ऊपर से ये टेक क्रिएटर्स वालों को एक्चुअल में कैमरा कैसा है इसके बारे में क्या पता। तो मैं आपको बताऊंगा कि एक महंगे कैमरा जिसमें आप देख रहे हो और एक महंगे मोबाइल में जो अभी आप देख रहे हो कि क्या कंपैरिजन है एक्चुअल में दोनों का, और कौन सा आपको लेना चाहिए यूट्यूब या फिर इंस्टाग्राम के लिए। आज हम सिर्फ मोबाइल की बात करेंगे सैमसंग के S24 ultra की। अब जो भी वीडियो आप देखेंगे वो आपको सिर्फ मोबाइल से दिखाई देगी, जो है Samsung S24 Ultra। और इस समय हम वीडियो शूट कर रहे हैं फुल एचडी में और पोर्ट्रेट मोड के अंदर। अब देखो मैं भी हूँ फ्रेम के अंदर, ये भी है फ्रेम के अंदर, और पीछे बैकग्राउंड भी है। डायरेक्ट जो धूप है हमारे फेस पे आ रही है, तो मैं ब्लर होऊंगा या फिर बैकग्राउंड ब्लर होगा या फिर ये ब्लर होंगी, वो सारा कुछ यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। पोर्ट्रेट मोड बहुत अच्छा है, जिसके लिए मेन हम ये फ़ोन यूज़ करने वाले हैं। अभी ये जो वीडियो आपको देखो बिल्कुल बैक साइड पे धूप है तो फेस को बिल्कुल डार्क हो जाना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर फिर भी फेस काफ़ी अच्छे से नज़र आ रहा है। तो यहाँ पर ओवर एक्सपोज भी नहीं हो रखी चीज़ें, पीछे जो आसमान है वो धुंधला नहीं है, मतलब कि ओवर एक्सपोज नहीं है, वो सिर्फ वाइट वाइट इसलिए हो रखा है क्योंकि मौसम ठंडा है और एक्चुअल में भी ऐसा ही दिखाई दे रहा है धूप की वजह से। यहाँ पर फेस भी काफ़ी ठीक ठाक हमें नज़र आ रहा है धूप के बिल्कुल अगेंस्ट होने के बाद। तो जो डायनामिक रेंज है वो मच बेटर है किसी भी पचास साठ हज़ार के कैमरा की रेंज की। वन एक्स में हम ये शूट कर रहे हैं और फोर के थर्टी एफ पी एस के अंदर। अब जैसे हम धूप के सामने आए हैं तो चेहरा एकदम निखर के सामने आ चुका है देखो। और सबसे अच्छी बात पता है क्या, यहाँ पर आपको थ्री एक्स का भी ऑप्शन मिल जाता है, फाइव एक्स का ऑप्शन भी मिल जाता है। ये देखो फाइव एक्स के अंदर आते कितना चेहरा एकदम निखर के सामने आ रहा है और जो बैकग्राउंड है वो भी काफ़ी ज़्यादा ब्लर हो चुका है, तो काफ़ी सिनेमैटिक्स ये फील हमें लगती है। अभी ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये बाय डिफ़ॉल्ट वाले जो वीडियो कैमरा है इसके फाइव एक्स पे हम शूट कर रहे हैं फोर के थर्टी एफ पी एस के अंदर। और देखो अगर हम मैं शेक भी करूँ वीडियो को, मैं पीछे की तरफ जा रहा हूँ और अब आगे की तरफ आऊँ तो वीडियो जो है शेक ऑब्वियसली होगा अगर हम इतनी जूम करके रख रहे हैं, लेकिन फिर भी वीडियो काफ़ी अच्छी स्टेबल यहाँ पे हमें नज़र आती है। ये पोर्ट्रेट मोड नहीं है, ये सिंपल मोड है जहाँ पर वीडियो के अंदर एक्चुअल में बैकग्राउंड ब्लर हमें नज़र आ रहा है। अगर मैं आपको पोर्ट्रेट मोड में दिखाऊं तो यहाँ पे हमारे पास पोर्ट्रेट के अंदर वन एक्स का ऑप्शन आता है और उसी के लेंस के अंदर यहाँ पे हमें डिजिटली जूम करके टू एक्स का ऑप्शन भी मिल जाता है। I wish कि यहाँ पे फाइव एक्स वाला पोर्ट्रेट मोड के अंदर भी काम करता जो बहुत तगड़ा लगता। वन एक्स में ऑब्वियसली बैकग्राउंड ब्लर है लेकिन वो एक्चुअल में ना रियलिस्टिक सा नहीं लगता, लेकिन अगर हम वन एक्स के अंदर क्लोजअप शॉट्स लेंगे तो हमें काफ़ी अच्छे वो नज़र आएंगे। अभी ये फ्रंट कैमरा का सिंपल वीडियो मोड है, पोर्ट्रेट वाला इफेक्ट अभी नहीं लगा हुआ। इसमें ये जो फ्रंट कैमरा है फोर के थर्टी एफ पी एस में, फोर के सिक्सटी में भी आप शूट कर सकते हैं। डायनेमिक रेंज यहाँ पे भी काफ़ी अच्छी आपको मिल जाती है कि मेरा फेस भी अच्छे से लाइट अप है और पीछे हमें आसमान भी ठीक से नज़र आ रहा है। और अगर हम बात करें फ़ोन के दी बेस्ट ऑप्शंस की तो दो चीज़ें यहाँ पे सबसे ज़्यादा अच्छी है। एक, हमें फोर के वन ट्वेंटी एफ पी एस का ऑप्शन मिल जाता है जो किसी भी फ़ोन के अंदर नहीं है अभी तक। और फोर के वन ट्वेंटी यानी कि जो आपका स्लो मोशन होगा वो बहुत ही ज़्यादा शानदार होगा। और इसके साथ साथ में हमें यहाँ पर मिल जाता है एट के थर्टी एफ पी एस में शूट करने। एट के में शूट करना जो आपका स्पेस बहुत ज़्यादा लेगा उसमें मतलब वो अलग चीज़ हो गई, लेकिन एट के के अंदर शूट करके आप वीडियो के अंदर काफ़ी अच्छा जूम कर सकते हो। और एडिटिंग में आपको थोड़ी सी हैवी लगेगी वो वीडियो, लेकिन जब आपको फ्लेक्सिबिलिटी मिलेगी कि आप जूम बहुत अच्छे से कर सकते हो, हाई क्वालिटी में ही वीडियो रहेगी, तो वो आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा। स्टेबिलिटी की बात करें तो फ्रंट कैमरे में देखो मैं चलते हुए इस तरीके से दिखाऊँ अगर, तो काफ़ी अच्छी स्टेबिलिटी यहाँ पे आपको मिल जाती है। अब एक लाख के फ़ोन में ऑब्वियसली ये चीज़ें एक्सपेक्टेड होती हैं, तो वो इसमें हम इसको प्लस पॉइंट नहीं दे रहे, लेकिन वो इसका मतलब कहने की बात है ये तो होना ही चाहिए। अभी जो ये वीडियो आप देख रहे हो ये पोर्ट्रेट मोड में वन एक्स मोड के अंदर है, हम फुल एच डी के अंदर ये वीडियो शूट कर रहे हैं। और हम बात करते हैं कि इस फ़ोन को मैंने नाइन्टी एट थाउजेंड में कैसे लिया। एक्चुअली इस फ़ोन का प्राइस है एक लाख चालीस हज़ार रुपये, लेकिन अगर हम बात करें अपनी तो इकतीस जनवरी तक सभी सैमसंग स्टोर्स के ऊपर ऑफर चल रहा है कि दो सौ छप्पन जी बी का जब आप फ़ोन लेंगे तो उसकी जगह आपको पाँच सौ बारह जी बी स्टोरेज वाला फ़ोन आपको मिलेगा, जो दस हज़ार आपके एज it is वहाँ पे बच जाते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो बारह हज़ार का हमें इंस्टेंट क्रेडिट कार्ड पे, किसी भी क्रेडिट कार्ड पे डिस्काउंट मिल जाता है, तो बारह हज़ार हमारे वहाँ से बच गए। और अठारह परसेंट हमें जी एस टी रिटर्न मिल जाता है, जो एक्चुअल में बहुत फ़ायदेमंद है। अगर हम टोटल कॉस्ट इसकी ऐड करें तो बयालीस हज़ार के आसपास बचती है। तो अगर आप सही लोगों को जानते हो जिनके पास जी एस टी है, क्रेडिट कार्ड है, उनको लेके जाओ और उनका फ़ायदा उठाओ, क्योंकि चालीस बयालीस हज़ार रुपये एक्चुअल में हमारे यहाँ से बच जाते हैं। तो इस तरीके से मैंने लिया अपना ये सैमसंग S24 ultra सिर्फ 98,000 में। अब ये जो वीडियो है ये है 0.6x यानी कि अल्ट्रा वाइड मोड पे। अब देखो बाहर बहुत तेज़ धूप है बैक साइड पे, इस एरिया में बिल्कुल अंधेरा हो जाएगा अगर हम कैमरा से आसमान को एक्सपोज करेंगे, यानी कि आसमान ठीक से दिखाना होगा तो ये बिल्कुल डार्क हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर हमें ये एरिया भी दिखाई दे रहा है ठीक से और आसमान भी ठीक से दिखाई दे रहा है काफ़ी अच्छा। तो जो डायनेमिक रेंज की प्रोसेसिंग होती है सॉफ्टवेयर की वो बहुत अच्छी हो जाती है यहाँ पे। अगर जूम की बात करें तो यहाँ पर अभी देखो 0.6x यानी कि अल्ट्रा वाइड पे हम वीडियो बना रहे हैं। अगर मैं 1x करूँ, जो इसका MAIN CAMERA है वो यहाँ पे इस तरीके से क्लैरिटी मिलेगी। अब यहाँ से 3x करेंगे तो इस तरीके से, 5x करेंगे तो ऐसे, और 5x को ही हम डिजिटली जूम कर सकते हैं 10x तक। 10x के अंदर भी देखो काफ़ी अच्छी क्लैरिटी हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। अब देखो पिछली क्लिप में आपको जो है शोर काफ़ी ज़्यादा सुनाई दे रहा होगा, आपको लग रहा होगा कि यार माइक बहुत ज़्यादा शोर पिक कर रहा है। तो बेसिकली यहाँ पे माइक के दोनों ऑप्शंस थे हमारे पास, एक ही फ्रंट कैमरा से हमें पिक करना है साउंड या फिर हमें रेयर कैमरा से। अब जो माइक है बाय डिफॉल्ट रेयर कैमरा यानी कि जो पीछे की तरफ माइक है वो वाला ऑन होता है, वो मैं ऑफ करना या स्विच करना भूल गया। तो बेसिकली जैसे जैसे हम जूम करेंगे वीडियो के अंदर वैसे वैसे माइक भी उतनी ही दूर का साउंड भी उठाएगा। तो वो चीज़ एक्चुअल में अच्छी है। यहाँ पे मैंने बस माइक को स्विच करना मैं भूल गया, जिसकी वजह से शोर आपको लग रहा है, जबकि वीडियो में वो एक्चुअल में दूर का साउंड पिक कर रहा है। पास की जैसे मेरी आवाज़ थी वो कम होगी, दूर की आवाज़ थी वो ज़्यादा होगी, तो वो एक्चुअल में प्लस पॉइंट है। फोटोज़ की देखो बात करें तो वन एक्स में फोटोज़ काफ़ी अच्छी हैं, शार्प हैं, थ्री एक्स में भी अच्छी हैं, फाइव एक्स में भी अच्छी हैं, और अगर हम टेन एक्स में करना चाहे तो वहाँ पे भी हमें ठीक ठाक फोटोज़ देखने को मिल जाती है। अगर हम लैंडस्केप फोटोग्राफी करना चाहते हैं, अगर हमें बिल्डिंग्स की या फिर बड़ी बड़ी जगह की फोटोज़ खींचनी है, तो वहाँ पर हमारे पास 50 मेगापिक्सल और 200 मेगापिक्सल के ऑप्शन भी मिलते हैं। जहाँ पर 200 मेगापिक्सल के अंदर आप सिर्फ वन एक्स पे ही फोटो खींच सकते हो, वहीं पे 50 मेगापिक्सल पे आप फाइव एक्स और टेन एक्स पे भी फोटोज खींच सकते हो, जो काफी अच्छी क्वालिटीज यहाँ पे मिल जाती है। जैसे मैं सैंपल्स लगा दूंगा। अगर हम बात करें किसी भी और स्मार्टफोन से जो भी मैंने आज तक चलाए हैं, चाहे आईफोन 14 प्रो ही हो, उसमें भी इस लेवल की क्वालिटी हमें ऐसे नहीं मिल पाती इतनी दूर की। अब यहाँ पे देखो अल्ट्रा वाइड शॉट्स भी आपको दिखाए मैंने, यहाँ पे वन एक्स पे भी है, थ्री एक्स पे भी है, फाइव एक्स के शॉट्स भी है और टेन एक्स के भी है। देखो अगर आप एक प्रोफेशनल लेवल फोटोग्राफर बनना चाहते हो फिर तो मोबाइल फोन यूज करने का कोई मतलब ही नहीं बनता। लेकिन अगर आपको सिर्फ सोशल मीडिया के लिए चाहिए कि हाँ मुझे किसी ना किसी तरीके से रील्स पे वायरल होना है या फिर सोशल मीडिया पे डालनी है फोटोज या फिर वीडियोस, तो वहां पे मैं कह सकता हूँ कि ये फोन बहुत अच्छी फोटोज लेता है। हाँ कुछ जगह ये चीजें मिस कर देगा, जैसे पोर्ट्रेट मोड में मैंने फोटोज खींची, अच्छी थी, लेकिन बाल जो है एज डिटेक्शन वहां पे तन्वी के बालों की फिर भी ठीक से नहीं हो पाई। कुछ जगह कर भी लेता है, कुछ बार नहीं भी कर पाता, लेकिन ये सब चीजें 19-20 चल जाती हैं अगर आपको सोशल मीडिया के लिए फोटोज चाहिए तो। देखो फोटोज मैंने काफी सारी खींची, फोटोज जो हैं ठीक है, अच्छी है, लेकिन इसमें जो हंड्रेड एक्स वाला जो लोगों को लगता है कि और सौ एक्स वाला, वो किसी काम का एक्चुअल में है नहीं। चांद वांद की फोटो खींचनी हो तो कभी एक आधी बार खींच ली खींच ली। अभी देखो मैं चल भी रहा हूँ तो वीडियो जो स्टेबिलिटी है वीडियोज़ के मामले में ये काफ़ी अच्छा मुझे लगा। फ्रंट कैमरा बैक कैमरा सारे इनके अच्छे हैं। और यहाँ पर एक जो चीज़ है वो काफ़ी तगड़ी है वीडियोस में कि एट के का जो फीचर है जैसे मैंने बताया काफ़ी अच्छा है। फोर के वन ट्वेंटी एफ पी एस के साथ साथ हमें यहाँ पे माइक का ऑप्शन मिल जाता है कि फ्रंट कैमरा की साइड से हमें माइक यूज़ करना है कि अगर हम सामने से बोल रहे हैं व्लॉगिंग करते हुए, या फिर बैक कैमरा की साइड से हमें यूज़ करना है। तो अब स्टूडियो में चलते हैं। स्टूडियो के अंदर अभी जैसे बिल्कुल पिच ब्लैक है, यहाँ पे कुछ भी आपको भी नज़र नहीं आ रहा होगा। यहाँ पे सिर्फ ये दरवाजे की रोशनी से जो भी लाइट आ रही है आ रही है। अब मैं अगर लाइट्स जलाऊं तो ये हमने अपनी एक लाइट जलाई है और इस तरीके का हमें यहाँ पे फील देखने को मिलता है। देखो अगर हमें कैमरा से कंपैरिजन करें ना, तो कैमरा से वीडियोस बनाना बहुत मुश्किल हो जाता है एज कंपेयर टू एक स्मार्टफोन। अगर दोनों को आपको कंपैरिजन चाहिए कि दो ढाई लाख का हम कैमरा लें या फिर ये एक डेढ़ लाख का एक फ़ोन ले लें, तो कौन सा बेटर रहेगा? अगर इसके ऊपर वीडियो देखना चाहते हो तो कमेंट ज़रूर कर देना।